Jamshedpur मानगो के सहारा सिटी में नाबालिग के साथ दुष्कर्म कर उसे ब्लैकमेल करने का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार पीड़िता एक घर में देखभाल का काम करती थी। एक साल पहले आरोपी ने नाबालिग को घर में अकेला देखकर उसे अपने प्यार के जाल में फंसाया और फिर शारीरिक संबंध बनाकर उसको ब्लैकमेल करने लगा, जिससे परेशान होकर पीड़िता ने इसकी शिकायत पुलिस से की है।
एक केस दर्ज हुआ था under section three seventy six IPC. उसी के आलोक में अनुसंधान चल रही है, उसमें जांच किया जा रहा है। अभी क्या एग्जैक्टली हुआ है, क्या नहीं हुआ है, अभी कह पाना बहुत ही मुश्किल है।
फिलहाल इस पूरे मामले में पुलिस ने पीड़िता की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया है और मामले की गहनता से छानबीन कर रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए Jamshedpur से इंद्रजीत सिंह की रिपोर्ट।